पहले आप फिलिम मसंगीजे और आपने देख लिया जनता की आवाज ये पिक्चर नहीं है एक जाग रुकता है जो हो चुका वो आपस ला नहीं सकते लेकिन ऐसा जेनोसाइट वापस नहीं होए इसके लिए हर भारतवासी को देखना चाहिए बच्चों को दिखाना चाहिए अगर हम एकत्र नहीं रहेंगे मदू मक्खी की तरह तो हमको ऐसा फिर जेनोसाइट देखना पड़ेगा और उसकी आवाज आपने बड़े जोरदार तरीके से हमारे जनता में से कोई ये नेता नहीं कोई मिनिस्टर नहीं ये अपनी जनता की आत्मा की आवाज थी और 30 साल गो나म ओध्र तक चुपाया गया ये सत्य था जो झागते ता जो आपको दिखरा ता इसमें यहासिन मलीक वो ग्रह मंत्री के साथ लंच करता था और प्रधान मंतर के साथ भीनर करता था यह सवाल लोगों ने पूछना चाहिए बढ़ यह प्रेम से पूछना चाहिए क्यों चुपाया गया उसको जम्मू से दिल्ली विसेस प्लेंस से क्यों लाया जाता था जो इसमें तो कम संख्या बताई गई उसने बताया था दोसों के बाद मैंने गिंती नहीं गिनी है ये 90% सच दिखाया गया है और ये इसलिए दिखाया गया कि ऐसा जेनसेट फिर खड़ा नहों फिर न बढ़े ये सब को जागरत होना है ये हो चुका ये हमें से कोई वापस ला नहीं सकता लेकिन नहों इसके लिए तो हम संकल बद हो सकते हैं सिर्फ सरकार की लड़ाई नहीं है ये पूरे हिंदूस्तान वासियों के सभ्यता की लड़ाई है अगर एक सरकार लड़ नहीं सकती है हम सब को साथ मिलके लड़ना पड़ेगा इसी लिए इस तरह से हम लोग को साथ मिलके चलना चाहिए और हमको सरकार का साथ द यह और जहां जहां पर आज वी सोच मोहनकों लादना पड़ेगा एक साथ लोना पड़ लेंगा यह सकता है और बोलेगा मैं यह करूंगा मैं वह करूंगा एस जाओंगा हमें ऐसे नहीं चल सकता हर एक को मोदी के साथ चलना पड़ेगा हर एक को उनके साथ में रहना पड़ेगा और यह सब्धेता की लड़ाइए आज से आज से यह शुरू हुए है अभी इसको खतम हम करेंगे थैंक यह सो मद्ध बाप बता की के हिंदुस्तान मेरे कर पाकिस्ता जिन्दाबाद के नारे वह लगाते हैं जो अपने बाप की ओलाद होकर भी परोस्ति को पापा कहे कर बुडाते हैं सर मकसद ऐसा है कि कुछ भी आजकल पिचर जो देखते उल्टा पूल्टा आता है और उसमें अपने सल्सकूर्टी के बारे में जानकारी नहीं मिलती है और जो कस्मिर बंडित से अन्याई हुआ है उसके बारे में ये फिल्म ने काफी कुछ उजागर किया है माननिय प्रद्यांद मंत्री साभ अपने नёзहरेंड्र मोधी जी ने भी सांसट में उसका जिक्र किया है तो ह्यादव भारतिय alltid और एक कास्मिर क्या था और आगे भी हम लोग आगे भी हमारे बहुत सारी डिमांड है सब लोग की तो अगले विक में भी हम लोग तिंग-चार सो और करेगे और आगे और डिमांड रहेगी तो और करते रहेगे हम लोग संग परिवार बजप और किसी ने हमारी बात को सुना नी आज हमें खुशी है अब लोग मानेंगे कि भजब और संग जो केता था उसा ही था जिस तोसे काश्मीरों पर अच्छार हुआ है लोग नहीं मानेंगे आज हमें खुशी है अब लोगों सही बात मानेंगे कि सही बात क्या है अब पिच्छत देखा हमने हम ते बहुत पहले देख चुके थे हमाई ले कुछ नहीं बात नहीं थी आम समाज जो नहीं मानते थे उसके लिए बहुत नहीं बात थी हम तो तीस साल से हम इसके लिए कास्मीरों के लिए और हम करते रहेंगे जनता जो भी यह है और इसके और भी वह उसो करेंगे अईसा हम सोच रहें और आगे बढ़े और हम सब भाविषभाई की साथ में बारत माता की जय वंबे मातरम बंबे मातरम